Hello everyone, welcome to ToppersNotes. I'm Rashmi and let's begin with today's current affairs. हमारा पहला आर्टिकल है कि आईएसए ने डॉक्टर अजय माथुर को अपना न्यू डायरेक्टर जनरल घोषित किया है। सो आईएसए क्या है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस। अब देखते हैं डॉक्टर अजय माथुर के बारे में। सो ये रिप्लेस करेंगे मिस्टर उपेंद्र त्रिपाठी को। एंड मिस्टर उपेंद्र त्रिपाठी तब से सर्व कर रहे हैं जब से आईएसए की स्थापना हुई है। एंड आईएसए की स्थापना हुई है 2015 में। एंड ये 73 सदस्य देशों का गठबंधन है। एंड इसका एम ये है कि सुरक्षित, स्थायी और सस्ती सौर ऊर्जा के डिमांड और उसके यूज को एक्सेलरेट किया जा सके, इनमें तेजी ला जा-, लाई जा सके। और साथ में एक पॉइंट और कि ये 2030 तक सोलर प्रोजेक्ट्स में 1 ट्रिलियन डॉलर्स के इन्वेस्टमेंट को मोबिलाइज कर सके। हमारा अगला आर्टिकल है कि पीएम मोदी ने एक चादर सौंपी है जिसे अजमेर शरीफ की दरगाह पर चढ़ाया जाएगा। एंड इन्होंने ये चादर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की 809th उर्स फेस्टिवल के उपलक्ष्य में ये चादर सौंपी है। एंड उर्स क्या होता है? ये सूफी सेंट्स की डेथ एनिवर्सरी का उपलक्ष्य होता है। एंड हमारे प्रधानमंत्री ने ये जो चादर सौंपी है, ये सौंपी है minister of minority affairs Mukhtar Abbas Naqvi को। सो अब देखते हैं अजमेर शरीफ दरगाह ये है कहाँ पे? ये है अजमेर राजस्थान में एंड ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। हमारा अगला आर्टिकल संदेश से रिलेटेड है। सो ये गवर्नमेंट का एक नया इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है। सो एनआईसी ने, मतलब नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स ने व्हाट्सएप की तर्ज पर एक नए इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है जिसका नाम है संदेश। तो हमें यह याद रखना है कि संदेश को किसने लॉन्च किया है? सो एनआईसी ने लॉन्च किया है। सो व्हाट्सएप के जैसे आप अपने मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी से किसी भी तरह के कम्युनिकेशन के लिए इसको यूज़ कर सकते हो। लेकिन संदेश की लिमिटेशन ये है कि इसमें आप अपने रजिस्टर्ड ईमेल आईडी या फिर रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर को चेंज नहीं कर सकते, ये ऐप अलाउ नहीं करता। अब देखते हैं एनआईसी के बारे में, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के बारे में। सो इसकी स्थापना हुई थी 1976 में, ये हमें पता होना चाहिए, 1976 में। एंड ये ministry of electronics and information technology का अटैच्ड ऑफिस है। एंड अब ये करता क्या है? ये गवर्नमेंट को आईटी सर्विसेज प्रोवाइड करता है एंड मेनली जो डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव है हमारा, उसमें help, support and services provide करता है। हमारा अगला आर्टिकल है कि टेक्नोग्रहीज के लिए ऑनलाइन एनरोलमेंट मॉड्यूल को लॉन्च किया गया है। सो, सबसे पहले देखते हैं टेक्नोग्रहीज क्या है। ये I I Ts, N I Ts, engineering, planning and architecture colleges, इनके स्टूडेंट्स हैं, फैकल्टी मेंबर्स हैं, एकेडमिशियंस हैं एंड सभी हितधारक हैं। एंड अब ये मॉड्यूल उनकी हेल्प करेगा कि जो भी टेक्नोलॉजीज यूज़ में है उनके फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस को प्राप्त करने में इनकी मदद करेगा। एंड साथ में मेक इन इंडिया का जो अप्रोच है उसको ध्यान में रखते हुए कंस्ट्रक्शन सेक्टर्स में जो भी टेक्नोलॉजिकल रिक्वायरमेंट्स हैं उनको अडेप्ट एंड अडॉप्ट करने में उनकी मदद करेगा।
और साथ में जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं वो लर्निंग, टेक्निकल अवेयरनेस या फिर इनोवेशन के लिए खुद को इन छः एल एच पी साइट्स पर लाइव लेबोरेटरीज विजिट करने के लिए रजिस्टर कर सकता है। हमारा अगला आर्टिकल है कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर सुब्रमण्यम जयशंकर ने कहा है कि इंडिया म्यांमार कलादान प्रोजेक्ट अपनी फाइनल स्टेज पर पहुंच चुका है। सो ये जो कलादान प्रोजेक्ट है ये म्यांमार के सिटवे पोर्ट को इंडिया की बॉर्डर से कनेक्ट करता है और साथ में ये प्रोजेक्ट को इंडिया और म्यांमार ने संयुक्त रूप से कार्गो शिपमेंट के लिए मल्टी मॉडल प्लेटफॉर्म को क्रिएट करने के लिए शुरू किया था, ताकि जो म्यांमार के पोर्ट्स हैं उन्हें इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट से कनेक्ट किया जा सके। अब देखते हैं इस प्रोजेक्ट की महत्वता के बारे में। सो, सबसे पहली बात तो ये ये इंडिया और म्यांमार के बीच में जो भी इकोनॉमिक, कमर्शियल और स्ट्रैटेजिक टाइज हैं उनकी वैल्यू बढ़ा देगा, मतलब उनको और ज़्यादा स्ट्रेंथन कर देगा। एंड जब ये समुद्री रास्ते खुलेंगे सो इससे ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये प्रोजेक्ट जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं उनमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट को प्रमोट करेगा। एंड साथ में ये जो प्रोजेक्ट है ये कोलकाता और सिटवे पोर्ट के बीच में जो डिस्टेंस है उसको लगभग 1328 किलोमीटर तक कम कर देगा। एंड साथ में अभी जो हम ट्रांसपोर्ट करते हैं वो सारा नैरो सिलीगुड़ी कॉरिडोर से करते हैं जो कि बहुत सकरा है एंड उसे उसके शेप के कारण चिकन नेक भी कहा जाता है। सो ये उसके यूज़ को भी कम कर देगा। हमारा अगला आर्टिकल है कि रिपोर्ट कहती है सेल्यूलर आईओटी मॉड्यूल शिपमेंट 2024 तक डबल से भी ज़्यादा हो जाएगा। एंड ये फोरकास्ट किया गया है कि 2024 तक ये 780 मिलियन यूनिट्स को भी क्रॉस कर जाएगा। एंड साथ में ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इंडिया में जो शिपमेंट ग्रोथ होगी वो सबसे हाईएस्ट रहेगी, सबसे ज़्यादा रहेगी। अब देखते हैं ये आईओटी मॉड्यूल्स होते क्या हैं। सो आईओटी का फुल फॉर्म है internet of things. So IoT modules small devices होती हैं जो कि किसी भी ऑब्जेक्ट या मशीन्स में लगती हैं ताकि हम उनको वायरलेस नेटवर्क से कनेक्ट कर पाएँ। जैसे कि आपकी स्मार्ट वॉचेस हो गई, तो इन सभी में इंटरनेट ऑफ थिंग्स मॉड्यूल्स का यूज़ होता है। एंड साथ में ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2024 तक narrow band internet of things N B I O T ये सेलुलर आईओटी मॉड्यूल का नेतृत्व करेगा एंड बाद में four G and five G होंगे। Let's see some more information. So हम बात कर रहे थे एन बी आई ओ टी की, मतलब narrow band internet of things की। सो ये एक लो पावर टेक्नोलॉजी है जो कि इनेबल करती है कि आप वाइड रेंज ऑफ डिवाइसेस में इसको यूज़ कर सकते हैं एंड बहुत सारी इसकी सर्विसेज भी रहती हैं। एंड इसमें पावर कंजम्पशन बहुत कम होता है एंड ये डिवाइसेस की एफिशिएंसी को, स्पेक्ट्रम एफिशिएंसी को बढ़ाती है। सो इन शॉर्ट ये है कि ये बहुत ही नैरो बैंड यूज़ करता है जिससे कि जो पावर कंजम्पशन है वो बहुत ही कम होती है एंड जो इसका स्पेक्ट्रम है वो इतना वाइड होता है कि आप किसी भी बेसमेंट में या बहुत दूर दराज के इलाकों में भी इसका नेटवर्क आपको मिलेगा। सो फॉर एग्जांपल आप एक स्मार्ट वॉच यूज़ करते हैं, सो उसको आप पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन चार्ज नहीं करते हैं। This is because of this N B I O T. ये बहुत ही नैरो बैंड यूज़ करती है, स्पेक्ट्रम बहुत ही ज़्यादा रहता है, तो ये डिवाइसेस में पावर कंजम्पशन बहुत कम हो जाता है एंड वो लंबा चलती है एंड ओवरऑल एफिशिएंसी बढ़ जाती है।
एंड इंडिया में बात करें तो इंडिया के जो टॉप टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं वो जियो, वाई, एयरटेल, बीएसएनएल ये सब इसके कमर्शियल डिप्लॉयमेंट का काम करेंगे। साथ में ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो 5G मॉड्यूल शिपमेंट है ये कुछ डेवलप्ड कंट्रीज जैसे कि यूएस, जापान, साउथ कोरिया इनमें अच्छा पिकअप लेगा। एंड मिडिल ईस्ट हो गया, अफ्रीका, रशिया, इंडिया एंड जो बाकी के एशियन कंट्रीज हैं इनमें low cost L T M and N B I O T technologies काम करेंगी, मतलब इन्हें यूज़ किया जाएगा। हमारा अगला आर्टिकल है कि थियोडर भास्करन को sanctuary life time service award 2020 से नवाजा गया है। सो, ये जो अवार्ड है ये इन्हें इनकी वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के लिए जो डेडिकेशन है एंड इनकी जो तमिल और इंग्लिश में राइटिंग है उसके लिए मिला है। एंड इनकी जो राइटिंग है वो यंग नेचुरलिस्ट मतलब युवा प्रकृतिवादियों को बहुत ज़्यादा इंस्पायर करने में मदद करती है। एंड साथ में इनका ये मानना है कि जब भी कोई आप कंजर्वेशन इनिशिएटिव चलाते हो तो वो एक जन आंदोलन बन पाए और एक गति हासिल कर पाए, इसके लिए ये ज़रूरी है कि जो भी भाषण हो, राइटिंग हो, वो सब लोकल लैंग्वेजेस में हो। एंड सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये कि ये जो अवार्ड है इसकी स्थापना सैंक्चुरी नेचर फाउंडेशन के द्वारा की गई है। सो थियोडर भास्करन अवार्ड का नाम है sanctuary life time service award 2020। हमारा अगला आर्टिकल है कि Ngozi Okonjo Iweala first woman and African है जो कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का नेतृत्व करेंगी। सो, अब ये नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है because of being first woman and African. And World Trade Organization के जो 164 मेंबर कंट्रीज हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव्स ने इन्हें डायरेक्टर जनरल के लिए नामित किया है। अब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में देखें तो ये एक संगठन है जिसमें नेशन के नेशंस मतलब कंट्रीज के बीच में हो रहे ट्रेड से रिलेटेड जो भी अग्रीमेंट्स होते हैं उनके बेसिस पर ये काम करता है। एंड ये जो अपॉइंटमेंट हुआ है ये 1 मार्च 2021 से इफेक्ट में आएगा। Now let's see prime chunks for all competitive exams. So World Trade Organization की स्थापना हुई थी 1 जनवरी 1995 को। इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। ये बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है एंड ये इंपॉर्टेंट है। अभी फिलहाल में 164 मेंबर कंट्रीज हैं एंड इसकी तीन ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, इंग्लिश, फ्रेंच और स्पेनिश। एंड डायरेक्टर जनरल है नगोजी ओकोंजो इवेला। हमारा अगला आर्टिकल है कि हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने 16 फरवरी को ई छावनी पोर्टल को लॉन्च किया है। सो, ये जो ई छावनी पोर्टल है इसका एम ये है कि देश भर के जो 62 छावनी बोर्ड्स हैं उनके जो 20 लाख से ज़्यादा सिटीजन्स हैं उनको ऑनलाइन म्यूनिसिपल सर्विसेज प्रोवाइड करना। एंड ये जो पोर्टल है ये सिस्टम को निखारने पे और जो लोगों की ईज ऑफ लिविंग है उसको और ज़्यादा इम्प्रूव करने पर काम करेगा। एंड इस पोर्टल पर आप ऑनलाइन एप्लीकेशंस फाइल कर सकते हैं जैसे कि लीजेस के रिन्यूअल हो गए and birth certificates, death certificates, इनके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। हमारा अगला आर्टिकल है कि केरला के सीएम ने कोची के वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट के पहले रूट का शुभारंभ किया है।
सो, ये जो वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट है ये अत्याधुनिक बोट्स का यूज करके सिटी और आइलैंड्स को कनेक्ट करेगा। एंड अभी जिस मेट्रो रूट का शुभारंभ हुआ है it ranges from Vyttila to Kakkanad. और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये कि German development assistance agency KfW ये इस प्रोजेक्ट के लिए 579 करोड़ रुपीस का टोटल लोन प्रोवाइड करेगी। एंड इस प्रोजेक्ट से ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये ग्रेटर कोची एरिया में जो एनुअल कार्बन एमिशंस है उनको 16,500 टन तक कम कर देगा। सो, हम बात कर रहे थे कि ये जो प्रोजेक्ट है ये वेथेला से काकनाड को कनेक्ट करता है। सो, जो वेथेला है ये केरला का one of the most busiest traffic hubs में से एक है एंड वहीं पे जो कक्कनाड है वो एक आईटी हब है। और अभी ये जो प्रोजेक्ट है ये वैधानिक मंजूरी प्रमाण पत्र का इंतजार कर रहा है। सो ये मिलने के बाद से वो मार्च 2021 से ये कमर्शियल ऑपरेशंस शुरू कर देगा। एंड इस कोची वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट का जो फर्स्ट फेज है वो 520 किलोमीटर्स लॉन्ग है। अब देखते हैं कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। सो वो है ये दोनों। सो केरला के सीएम पिनाराई विजयन ने एक और प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है जिसका नाम है integrated urban regeneration and water transport system IURWT project. So इसका भी उन्होंने शुभारंभ किया है। एंड ये जो प्रोजेक्ट है ये के, कोची के जो सिक्स मेजर कैनाल्स है जो कि 34 किलोमीटर्स की है ये उनको रिन्यू एंड रिजुविनेट करेगा। हमारा अगला आर्टिकल है कि United Nations Capital Development Fund का नेतृत्व करेंगी प्रीति सिन्हा। सो प्रीति सिन्हा एक इंडियन ओरिजिन की इन्वेस्टमेंट एंड डेवलपमेंट बैंकर हैं। सो प्रीति सिन्हा बनेंगे executive secretary of UNCDF। And ये जो एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी है ये हाईएस्ट लीडरशिप रैंकिंग है यूएनसीडीएफ की। अब देखते हैं इनका वर्क पे फोकस कहाँ किस क्षेत्र में रहेगा। सो, ये जो अन अंडरसर्व्ड कम्युनिटीज़ हैं उनकी जो women, youth and small and medium size enterprises हैं इनको ये माइक्रो फाइनेंस असिस्टेंस प्रोवाइड करने पर इनका फोकस रहेगा, मतलब सूक्ष्म वित्त सहायता प्रदान करने पर इनका फोकस रहेगा। एंड यूएनसीडीएफ की बात करें तो इसकी स्थापना 1966 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। सो सिंस ये न्यूज़ में है आपको याद होना चाहिए कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है एंड कब इसकी स्थापना हुई थी। सो, आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much for watching.